तेजस्वी यादव सदन में माइक को घुमाकर दिखाने लगते हैं और कहते हैं कि ये विजय सिन्हा जब खड़े हुए थे, तब ये खुद ऐसे ऐसे खोल रहे थे। तेजस्वी यादव जब यह सब कुछ करते हैं, तब तेजस्वी यादव बताते हैं कि माइक को तोड़ा गया था और माइक टूटा नहीं। तब विजय सिन्हा पीछे से कहते हैं कि वो स्लिप कर गया और तब तेजस्वी यादव कहते हैं कि अरे भाई पहले बोलने तो दीजिए। अब तेजस्वी यादव विजय सिन्हा के सामने ही सब कुछ बोल देते हैं, कहते हैं कि इनको शर्म तो थोड़ी सी भी है ही नहीं, अगर शर्म रहती तो माफी मांग लेते, ऐसे झूठ नहीं बोलते। तेजस्वी यादव आगे बोलते हुए कहते हैं कि उल्टा चोर कोतवाले को डांट रहा है, मानो ये लोग चोरी भी कर लिए और कोतवाल को उल्टा डांट भी रहे हैं, और चोरी या सीना जोरी वाली कहानी तेजस्वी यादव वहां पर बता रहे थे और विजय सिन्हा के सामने ही बिना शर्म वाला बेशर्म तक उनको बोल दिया। यह सब कुछ सदन के अंदर हुआ। आगे हम आपको सब कुछ बताएंगे कि सदन के अंदर किस प्रकार से कार्रवाई चल रही है और भाजपा अब क्यों कह रही है कि दो दिन तक हम सदन की कार्यवाही में भाग ही नहीं लेंगे। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। सबसे पहले तेजस्वी यादव खड़े होते हैं, तेजस्वी यादव खड़े होते हैं तब बताते हैं कि कैसे भाजपा के लोग माइक को खोल रहे थे। वे कहते हैं कि विजय सिन्हा जो यहां पर हैं वो खुद नेता विरोधी दल माइक को ऐसे ऐसे घुमाकर खोल रहे थे। धीरे से जो विजय सिन्हा थे उन्होंने बोला कि माइक टूटा नहीं था बल्कि माइक स्लिप कर गया। अब तेजस्वी यादव कहते हैं कि अरे भाई पहले बोल तो लेने दीजिए। इसके बाद जो तेजस्वी यादव हैं वो कहते हैं कि विजय सिन्हा का भी तो वही स्वभाव है जो इनके पार्टी के लोगों का स्वभाव है। और इसके बाद से तेजस्वी यादव कहते हैं कि हम सब इस बात के गवाह हैं कि आखिरकार सदन के अंदर क्या कुछ हुआ। तेजस्वी यादव कहते हैं कि विजय सिन्हा ने जो झूठ बोला है, इनके झूठ का हम गवाही देंगे, हम सब इसके गवाह हैं कि इन्होंने किस प्रकार से सदन में झूठ बोला, माइक को तोड़ा गया और ये अभी भी कह रहे हैं कि माइक टूटा नहीं बल्कि स्लिप कर गया। और इसके बाद से तेजस्वी यादव बोलते बोलते नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा को कहते हैं कि थोड़ी सी भी इनमें शर्म नहीं है, शर्म रहती तो माफी मांग लेते, लेकिन शर्म नाम की चीज इनमें नहीं है और इसीलिए अब तक ये सदन में माफी नहीं मांग रहे हैं। और एक प्रकार से तेजस्वी यादव ने विजय सिन्हा को सदन में बेशर्म कह दिया। जब उन्होंने बेशर्म कहा तब राजद वालों ने शोर बनाकर बताया कि हाँ हमारे नेता विपक्ष पर भारी हैं। तो भारतीय जनता पार्टी वालों ने विरोध किया कि विजय सिन्हा को बेशर्म या बिना शर्म वाला तेजस्वी यादव क्यों बता रहे हैं। अब इन सब चीजों को लेकर एक अलग चर्चा चल रही है।
दूसरी चर्चा चल रही है कि सदन के अंदर भारतीय जनता पार्टी कह रही है कि हमारे विधायक को राजद के विधायकों ने गाली दे दिया, राजद के विधायकों ने गाली देकर वहां से भगा दिया। इधर तेजस्वी यादव खड़े होते हैं तो तेजस्वी कहते हैं कि उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। यही हाल विजय सिन्हा का हो गया है। सब कुछ करेंगे, सब कुछ बोलेंगे और जब बारी आएगी तो उल्टा हमारे ऊपर ही चढ़ जाएंगे, हमको ही डांटने लगेंगे। और इसके बाद तेजस्वी यादव कहते हैं कि स्पीकर या सदन के अध्यक्ष जो कार्रवाई करेंगे, जिसके लिए वो तैयार होंगे, उन सारी चीजों में हम उनके साथ खड़े हैं। अब सदन में विजय सिन्हा और तेजस्वी यादव आमने सामने हैं। उप मुख्यमंत्री विजय सिन्हा को कहते हैं कि थोड़ी सी भी इनके अंदर शर्म नहीं है। वो तंज कसते हुए कहते हैं कि माइक को ऐसे ऐसे करके वो खोल रहे थे, वो कोई ऑपरेटर है क्या? तेजस्वी यादव कहते हैं कि ऑपरेटर है क्या कि आप माइक को ऐसे ऐसे करके खोलिएगा। इसके बाद तेजस्वी यादव कहते हैं कि माइक में कहीं अगल बगल लिखा है क्या कि उसको हम ऐसे ऐसे कर देंगे तो माइक चलने लगेगा, आवाज आने लगेगा। तो तेजस्वी यादव कहते हैं कि जानबूझकर माइक को तोड़ा गया। विजय सिन्हा इस बात को नहीं मानते। इस पर तेजस्वी यादव कहते हैं कि शर्म तो आपको है नहीं, क्योंकि आप हमेशा कुछ भी गलत बोलते हैं लेकिन माफी नहीं मांगते। कुल मिलाकर सदन के अंदर का मामला बड़ी गर्म है। सदन के अंदर पक्ष और विपक्ष एकदम आमने सामने है। तेजस्वी यादव खुद नेता विरोधी दल विजय सिन्हा को विधानसभा में कहते हैं कि शर्म इनको नहीं है। बाकी आपकी इस पर क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आगे जो भी तमाम जानकारी आती रहेगी सब कुछ हम आप तक पहुंचाएंगे। तमाम जानकारी के लिए आप जनता जंक्शन के साथ जुड़े रहिएगा। वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।